नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? spectrum modern history की एक और वीडियो में आपका स्वागत है। 77वीं वीडियो है, 77th वीडियो है ये। यहाँ पे किस किस चीज़ों के बारे में बात करेंगे देखते हैं। तो Komagata Maru Incident, इसके बारे में देखेंगे। तो Ghadr मूवमेंट का एंड में क्या हुआ ये देखेंगे, इसका इवैल्यूएशन करेंगे। यूरोप में Revolutionaries किस तरीके से काम करते थे इसकी बात करेंगे। Singapore में जो Mutiny हुई इसकी बारे में बात करेंगे, और कैसे 1917 आते आते ये जो एक रेवोल्यूशनरी National Movement चल रहा था, जिसकी शुरुआत आप कह सकते हैं कि 20वीं शताब्दी की शुरुआत में हुई थी और 1970 तक जो फेज चला है, यानी ये जो चैप्टर था 1907 से लेकर 1917 तक तक वो खत्म हो जाएगा। उसके बाद नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट और खिलाफत मूवमेंट की कंडीशंस बनेंगी, गांधी जी आ चुके होंगे, तो रेवोल्यूशनरी नेशनलिज्म की बजाय एक नई विचारधारा आ रही होगी नॉन वायलेंस की, और नॉन वायलेंस के बेसिस पे कुछ समय के लिए उसके बाद एक रेवोल्यूशनरी मूवमेंट चलेगा। तो इस वीडियो में हम लोग 1917 तक के रेवोल्यूशनरी मूवमेंट को खत्म कर देंगे। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पर लाइक का बटन दोस्तों, अब तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, इस किताब को खरीद लीजिए मेरे साथ पढ़ने के लिए। वीडियो पर लाइक का बटन दबाना मत भूलिएगा, ज्वाइन कर लीजिए अगर और वीडियोस को देखना चाहते हैं, इंस्टाग्राम पे फॉलो करके अपनी जेन्युइन क्वेरीज पूछ सकते हो, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना मत भूलिएगा। ये है वो शिप, ठीक है। अभी देखिए, Komagata नाम मारू नाम का ये शिप था और इस शिप में आपको बहुत सारे लोग चढ़े आ रहे थे। ज्यादातर जो लोग थे वो आपके सिख्स थे, इसमें हिंदूज और मुस्लिम्स भी थे। इस, इस इंसिडेंट की वजह से जो पंजाब रीजन है इंडिया का, वहां पे जो डिस्टरबेंस है वो बहुत ज्यादा बढ़ गया है। और पंजाब का रीजन केवल इंडिया में नहीं था उस समय, जो प्रेजेंट डे पाकिस्तान है वहां पे भी था, ठीक है। आप जानते हैं ना, जो पंजाब का रीजन है बहुत बड़ा रीजन है, जो पूरा लाहौर के आसपास का इलाका है ना आज की डेट में पाकिस्तान में, वो पंजाब रीजन का पार्ट था। अब ये जो Komagata Maru नाम का जो शिप था, अभी इसके बारे में एक और बात, एक वीडियो Komagata Maru Incident की मैं ऑलरेडी पहले ही बना के अपने चैनल में डाल चुका हूं, जहां पे मैंने बहुत डिटेल में इस इंसिडेंट के बारे में आपसे डिस्कस किया। तो आप इस वीडियो को यूट्यूब पे सर्च मार के देखिए, आपको और भी इंफॉर्मेशन जानने को मिलेगी। तो ये जो Komagata Maru था, this was basically a ship. इसमें 370 पैसेंजर्स थे, जिसमें मेनली सिख और पंजाबी मुस्लिम्स थे। ये Singapore से निकले वैंकूवर जो शहर है कनाडा का, वहां के लिए, क्योंकि वैंकूवर में जाके इनको एज एन इमिग्रेंट घुसना था और कनाडा में अच्छी जॉब अपॉर्चुनिटीज थी, सब कुछ अच्छा थी, तो ये लोग वहां पे जाना चाहते थे। लेकिन कैनेडियन अथॉरिटीज ने इनको अंदर घुसने नहीं दिया। क्या क्या हुआ ये पूरी टाइमलाइन के साथ मैं आपको बताता हूं। हुआ ये दोस्तों कि जो कैनेडियन अथॉरिटीज थी, जब ये शिप Komagata Maru का वहां पहुंचा वैंकूवर में, तो वहां पे ये 2 महीने खड़ा रहा, मतलब पोर्ट पे खड़ा रहा, और 2 महीने तक इस शिप में जो लोग थे उनको शिप से नीचे उतर के कनाडा में घुसने ही नहीं दिया कैनेडियन अथॉरिटीज ने। और बोला यह गया कि कैनेडियन अथॉरिटीज ने इनको इसलिए नहीं घुसने दिया क्योंकि ब्रिटिश गवर्नमेंट का बहुत ज्यादा आप कह सकते हैं प्रेशर था कैनेडियन अथॉरिटीज के ऊपर। तो मतलब कि इतनी मुश्किल जर्नी, और उस समय पे आज की फैसिलिटी नहीं हुआ करती थी, तो जैसे तैसे तो Singapore से वैंकूवर पहुंचा था ये शिप, और वैंकूवर में इसको 2 महीने पोर्ट के बाहर खड़ा रखा और बाद में इस शिप को वापस भेज दिया।
आप सोचो दोस्तों यहाँ पे क्या होगा कि कुछ लोगों को, बहुत लिमिटेड लोगों को कैनेडियन अथॉरिटीज ने एक्सेप्ट किया था। तो जो टोटल 370 या 376 इसमें लोग थे, लमसम अलग अलग जगहों पे कुछ एक दो पैसेंजर्स ऊपर नीचे हो जाते हैं, तो इसमें लगभग 337 सिख्स थे, 27 मुस्लिम्स थे, 12 हिंदूज थे, सारे ऑलमोस्ट पंजाबीज थे। इन 370 या 376 में से सिर्फ 24 लोगों को कनाडा ने एडमिट किया और बाकी लोगों को इसी शिप में बैठाल के वापस इंडिया की तरफ रवाना कर दिया गया। और सोचिए ये लोग जो पहले Singapore से जर्नी ट्रेवल करके वैंकूवर पहुंचे, कहां Singapore, कहां वैंकूवर, और फिर वैंकूवर से निकल के कहां कलकत्ता, कितनी लंबी इन्होंने जर्नी की है, ठीक है। बीच में इतने सारे लोगों की तबीयत खराब हुई, केवल 24 लोगों को कैनेडियन अथॉरिटीज ने अंदर घुसने दिया। उसके बाद आप देखोगे कि जब ये लोग फाइनली कलकत्ता पहुंचेंगे सितंबर 1914 में, तो इनको जबरदस्ती जो ब्रिटिश सरकार है पंजाब जाने वाली ट्रेन में ठूंस के पंजाब भेजना चाहती थी। इन लोगों ने जाने से मना कर दिया, इनकी भी लिमिट क्रॉस हो चुकी थी, सनक चुके थे। सोचिए दोस्तों कितना मुश्किल काम, Singapore से वैंकूवर, वैंकूवर से वापस कलकत्ता, और फिर ट्रेन में घुस के तुमको आगे बेच रहे हैं भेड़ बकरियों की तरह। इन्होंने मना कर दिया। वहां पे एक कॉन्फ्लिक्ट हुआ, पुलिस ने गोलियां चलाई, इन गोलीबारी में 22 लोगों की मृत्यु हो गई। ये जो पूरी कहानी है ना दोस्तों, इसको मैंने अपनी इस वीडियो में कवर किया है, इसलिए मैं आपसे बोलूंगा कि आप एक बार जाके इस वीडियो को जरूर देख लीजिए। यहाँ पे बहुत डिटेल में मैंने आपको चीजों के बारे में बताया है, आपको एक एक अकाउंट पता चल जाएगा कि शिप कैसे चला, कैसे पहुंचा, क्या क्या हुआ। अब जब ये इंसिडेंट हुआ दोस्तों आपका Komagata Maru का, उसके बाद 1914 में वर्ल्ड वॉर छिड़ गया, आपको पता है। अभी वर्ल्ड वॉर एक अलग रीजन से छिड़ा है, बट इंग्लैंड इसमें शामिल था। अभी वर्ल्ड वॉर में इंडिया इंग्लैंड की साइड में वॉर में लड़ने लगा। इंडियंस ने बोला क्या मजाक है भाई, तुम्हारा फैलाया हुआ रहता है ये यूरोप में, तुम जाके लड़ो, तुम हमें क्यों घुसेड़ रहे हो इस वॉर में, हमारे सैनिकों को क्यों भेज रहे हो वहां पे वॉर में लड़ने के लिए, मरने के लिए, हमारे रिसोर्सेज को, हमारे पैसे को क्यों इस्तेमाल कर रहे हो। तो जो गदर लीडर्स थे वो काफी नाराज हो गए। फर्स्ट ऑफ ऑल ये जो Komagata Maru Incident हुआ, इससे बहुत नाराज हुए। दूसरा जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर छिड़ा उसमें ब्रिटिशर्स ने इंडिया को जबरदस्ती घसीट लिया इसमें वॉर में। तो अब गदर लीडर्स ने बोला कि अब जरूरी हो गया है कि इन ब्रिटिशर्स को उठा के बाहर फेंको इंडिया से, बहुत हो गया इनका रायता। तो बहुत सारे ऐसे फाइटर्स थे जो इंडिया आ रहे थे, मतलब गदर पार्टी के कुछ ऐसे रेवोल्यूशनरीज थे जो इंडिया में आके एक ऑर्गेनाइज तरीके से रेवोल्यूशन को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे थे, जिसमें एक नाम था करतार सिंह सराभा जी, एक थे रघुबर दयाल गुप्ता, ये इंडिया आए। बंगाल रेवोल्यूशनरीज के साथ कांटेक्ट बढ़ाने की कोशिश की गई, रास बिहारी बोस साहब और सचिन सान्याल साहब भी यहाँ पे इन्वॉल्व हो गए। पॉलिटिकल डेकोइटीज पढ़ाई गई, पॉलिटिकल डेकोइटीज में पैसों को इकट्ठा करने की कोशिश की गई। और यहाँ जो पंजाब में पॉलिटिकल डेकोइटीज होंगी ना जनवरी से फरवरी 1951, 1915 में, ये अलग ही तरीके की होंगी। आप देखोगे ये लोग मनी लेंडर्स को लूटने लगे।
डेप्ट रिकॉर्ड्स को फाड़ने लगे। आप सोचिए, मुझे तो ये आइडिया बड़ा जबरदस्त लग रहा है। आप सोचो, जमींदार अंग्रेजों के टट्टू थे, उनके गुलाम थे, उनकी चाटते थे, ये पता था। अब आप सोचिए कि आप जमींदारों की और मनी लेंडर्स के यहाँ पे रेड करके उनका पैसा छीन रहे हो और उनके डेप्ट रिकॉर्ड्स को फाड़ दे रहे हो। तो अगर आप उनके डेप्ट रिकॉर्ड्स को फाड़ दे रहे हो तो आप उस रीजन के किसानों की मदद कर रहे हो, क्योंकि उस रीजन के किसानों को ये जमींदार और जो आपके मनी लेंडर्स थे ये बहुत चूसते थे। तो ऑब्वियस सी बात है, जब आप ऐसा कोई काम करोगे तो उस लोकल इलाके के जो भी पीजेंट फार्मर्स या लोग होंगे वो ऑटोमेटिकली आपके साथ आ जाएंगे, क्योंकि आप उनकी मदद करने की कोशिश कर रहे हो। ये एम था, ये मोडस ऑपरेंडी थी गदराइट्स की। तो इस तरीके से उन्होंने पैसा इकट्ठा किया। आप देखोगे एक एक्सप्लोजिव टाइप की सिचुएशन पंजाब में हो गई और यहां पे जो गदराइट्स थे, इनके जो लीडर्स थे, इन्होंने फिक्स किया कि भाई 21 फरवरी 1915, 21 फरवरी 1915 को हम लोग रेवोल्यूशन शुरू करेंगे और इस रेवोल्यूशन में इन अंग्रेजों को हम यहां से खदेड़ देंगे। तो जो रेबेलियस रेजिमेंट्स थी, आप देखो यहां पे कुछ ऐसी रेजिमेंट्स भी निकल के आएंगी दुनिया भर में जो कि इन गदराइट्स को सहायता देने लगेंगी। तो कुछ हद तक जो ब्रिटिश आर्मी थी उसमें जो इंडियन सोल्जर्स थे उनको मोबिलाइज करने में, कुछ हद तक पीजेंट्स को, लोगों को मोबिलाइज करने में, जो ब्रिटिश आर्मी में इंडियन लोग थे जिनकी ओवरसीज पोजिशनिंग हो रखी थी, उनको स्टेशन कर रखा था Singapore में या दूसरी जगहों पे, कुछ हद तक ये मूवमेंट उनको इंसाइट करने में सक्सेसफुल रहा। 21 फरवरी 1815 को बोला गया कि आर्म्ड रिवॉल्ट लीड किया जाएगा फिरोजपुर में, लाहौर में और रावलपिंडी में। लेकिन यहां पे जो ब्रिटेन का इंटेलिजेंस नेटवर्क था वो भी बहुत ज्यादा इफेक्टिव था। उनको पता चल गया कि ये बवाल होने वाला, तो एंड टाइम में उन्होंने भैया डिफेंस ऑफ इंडिया रूल्स 1915 1950 को इन्वोक किया और जबरदस्त सप्रेशन हुआ। एक तो प्लान लीक हो गया गदराइट्स का, अथॉरिटीज ने इमीडिएट एक्शंस लिया, तो जो रेबेलियस रेजिमेंट्स थी उनको डिसबैंड कर दिया गया, उन इंडियन सोल्जर्स को हटा के जेल में डाल दिया गया, लीडर्स को अरेस्ट किया गया इन गदराइट्स की जो भी पकड़ के आए, 45 लोगों को हैंग किया गया। अच्छा, इन लीडर्स को ऐसा नहीं केवल इंडिया में अरेस्ट किया गया, फॉरेन में जो लीडर्स इन मूवमेंट को लीड कर रहे थे उनको पकड़ के इंग्लैंड ने इंडिया भेज दिया, इंडिया में ट्रायल कराने के लिए। 45 लोगों को फांसी पे चढ़ा दिया गया। रास बिहारी बोस साहब जापान भाग गए और जापान से अबानी मुखर्जी की मदद के साथ इन्होंने इंडिया में गदराइट्स को हथियार भेजने की कोशिश की ताकि अंग्रेजों के खिलाफ एक रिवॉल्ट चलाया जा सके। सचिन सान्याल जी को भी उम्र कैद की सजा दे दी गई, मतलब लाइफ इंप्रिजनमेंट दे दिया गया। बिल्कुल ही जबरदस्त रिप्रेसिव मेजर्स यहां पे ब्रिटेन ने इंपोज किए।
1857 के बाद अगर रिप्रेसिव मेजर्स को इतनी इंटेंसिटी से इंपोज किया गया तो वो इंपोज किया गया लगभग 1915 में डिफेंस ऑफ इंडिया एक्ट, जब आपका ये जो गदराइट मूवमेंट था ये तेजी से इंडिया में बढ़ने की कोशिश कर रहा था और उसको ज्यादा बढ़ने नहीं दिया, पूरी तरीके से दबा के रख दिया। लार्ज स्केल डिटेंशन, जिसको समझ में आया पकड़ के जेल में डाल दिया, तुरंत सीधे फैसला, मतलब सीधे ही जेल। स्पेशल कोर्ट्स बनाई गई, नाम भर की कोर्ट थी, बहुत सारे कोर्ट मार्शल हुए। तो वो ब्रिटिश इंडियन आर्मी में जो सोल्जर्स थे, जो ब्रिटिशर्स के ऑर्डर्स को नहीं मान रहे थे, उनका कोर्ट मार्शल करके उनको जेल में डाल दिया गया। बहुत सारी ऐसी चीजें यहाँ पे होंगी। अब अगर आप बात करो, इवैल्यूएशन करो गदर मूवमेंट का, तो गदर मूवमेंट की अगर आप सक्सेस की बात करें तो ये जो गदराइट्स हैं इन्होंने क्या बोला, इन्होंने बोला मिलिटेंट नेशनलिज्म। और गदराइट्स की अप्रोच में कहीं पे भी रिलीजन नहीं था, एक सेक्युलर अप्रोच थी, यानी वो हर सेक्शन के लोगों को, हर धर्म, हर तबके, हर कास्ट के लोगों को अपने साथ इन्वॉल्व करके एक ऑर्गेनाइज्ड मूवमेंट चलाना चाहते थे इन ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट। ओके, तो यहां पे आइडियोलॉजिकल अप्रोच में देखा जाए, आइडियोलॉजी के बेसिस पे देखा जाए, प्लान के बेसिस पे देखा जाए तो गदराइट सक्सेसफुल है भाई। उन्होंने ब्रिटेन के जो न्यूड कॉलोनियलिज्म था उसको एक्सपोज किया, हालांकि वो बहुत हद तक एक्सपोज हो रखा था। अपनी आइडियोलॉजी के थ्रू ये दिखाया कि हाँ भाई हमारे अंदर ये ताकत है कि हम इस ब्रिटिश सरकार को अपोजिशन दे सकते हैं, लेकिन पॉलिटिकली और मिलिटरीली ये फेल हो गए। इनकी जो लीडरशिप थी वो उतनी ऑर्गेनाइज नहीं थी, ठीक है। ये जब यहाँ पे आए बहुत सारे लीडर्स तुरंत ही यहाँ पे अरेस्ट हो गए। इनके अंदर ट्रेटर्स बहुत थे, बहुत सारे लोगों ने अंग्रेजों को खबर दे दी। ऑर्गेनाइजेशनल जो इनका सेटअप था वो प्रॉपर नहीं था, इनकी फाइनेंशियल और जो स्ट्रेटेजिक प्लानिंग थी वो प्रॉपर नहीं थे। और लाला हरदयाल साहब का जो रोल था एज द ऑर्गेनाइजर उसको भी यहाँ पे काफी क्रिटिसाइज किया गया है। बट ज्यादा क्रिटिसाइज करना ठीक नहीं दोस्तों, क्योंकि इन लोगों ने बहुत कुछ किया है देश के लिए अपने लिमिटेड रिसोर्सेज के साथ। सोचिए ये वो लोग थे जो आराम से इंडियन सोसाइटी को छोड़ के यूएस में जाके रह रहे थे, ये सब कुछ छोड़ के अपनी जिंदगी को पीसफुल तरीके से काट के जी सकते थे, लेकिन इन्होंने ये सोचा कि हमें अपने देश को आजाद कराना है और उसके लिए लड़ाई की, जो कि एक बहुत बड़ी बात थी। आगे बात की जाए Revolutionaries in Europe की। यूरोप की अगर बात की जाए तो यूरोप में कमेटी बनी थी जिसका नाम था Berlin committee for Indian independence. मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि जब इंग्लैंड के और जर्मनी के रिलेशंस खराब होने लगे तो वीरेंद्रनाथ चट्टोपाध्याय करके एक इंडियन थे जिन्होंने अपना बेस बर्लिन में बनाया। तो एक कमेटी बनाई गई 1915 में जिसका नाम था Berlin committee for Indian independence. इस कमेटी में थे वीरेंद्रनाथ चट्टोपाध्याय, भूपेंद्रनाथ दत्त, लाला हरदयाल, और इन्होंने एक प्लान बनाया जिसका नाम था जिमरमैन प्लान। मैं यहां लिख देता हूं, Zimmermann, Z I M M E R M A N plan, ये जिमरमैन प्लान इन लोगों ने बनाया। ओके, इसमें जर्मनी की जो सरकार थी उसने भी इनकी मदद की। तो इस जिमरमैन प्लान में इन लोगों ने, इस बर्लिन कमेटी ने क्या करने की कोशिश की कि भैया वो इंडियन सेटलर्स जो कि इंडिया से बाहर निकल के दूसरे देश में सेटल हो गए हैं, या फिर वो लोग जो इंडिया में हैं उनको मोबिलाइज करो, उनको इंसाइट करो, उनके अंदर ये फीलिंग लेके आओ कि ये जो ब्रिटिश एम्पायर है ये ठीक नहीं है, इसके खिलाफ इन्वेजन करो, ब्रिटिशर्स को उखाड़ के इंडिया से बाहर फेंको। तो पूरे देश में एक रिवोल्यूशन था कि इन ब्रिटिशर्स को उखाड़ के इंडिया के बाहर फेंको, ये इंडिया के लिए सही नहीं है। तो बर्लिन कमेटी ने भी अपना रोल प्ले किया। तो यहाँ पे आप सोचिए, दो चीजें आपको बताई, एक तो गदराइट मूवमेंट मैंने आपको बताया जो कि सैन फ्रांसिस्को यूएसए से शुरू हुआ, कनाडा में भी उसका बेस था, और दूसरा आप कह लीजिए revolutionaries in Europe. Revolutionaries in Europe में Berlin committee for Indian independence बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो भैया इन्होंने ऑर्गेनाइज तरीके से दुनिया भर में जो इंडियंस थे उनको इंसाइट किया, इंडिया में जो इंडियंस थे उनको इंसाइट किया, जो ब्रिटिश इंडिया के जो ट्रूप्स थे जिसमें इंडियन सोल्जर्स थे उनको इंसाइट किया, ब्रिटिशर्स को उखाड़ के बाहर फेंको। फिर आप देखोगे कि जो इंडियन रेवोल्यूशनरीज थे यूरोप में, इन्होंने बहुत जगह पे अपने ऑफिशियल मिशंस को भेजा, बगदाद भेजा, पर्शिया भेजा, टर्की भेजा, काबुल भेजा। क्यों भेजा? यहाँ के रूलर्स से बात करके, यहाँ पे जो भी इंडियन ट्रूप्स है उनके बात करके, यहाँ पे जो भी इंडियन प्रिजनर्स ऑफ वॉर है उनसे बात करके, एक प्रॉपर एंटी ब्रिटिश फीलिंग को फैला के ये कोशिश की जाए कि भैया अंग्रेजों को इंडिया से निकालना है। कहीं ना कहीं बगदाद, पर्शिया, टर्की और काबुल में भी एक एंटी ब्रिटिश स्टेटमेंट था, इसलिए यहाँ पे ये मिशन भेजे गए थे। एक ऐसा ही मिशन गया था राजा महेंद्र प्रताप सिंह जी की अगुवाई में बरकतुल्ला और ओबेदुल्ला सिंधी की अगुवाई में काबुल गया, और वहां पे एक प्रोविंशियल इंडियन गवर्नमेंट को बनाने की कोशिश की गई क्राउन प्रिंस अमानुल्लाह की मदद से, ताकि यहाँ के बेस को इस्तेमाल करके ब्रिटेन के खिलाफ लड़ाई लड़ेंगे। इनमें से बहुत सारी कंट्रीज सीधे सीधे ब्रिटेन को नाराज करने के लिए तैयार नहीं थी। अब जर्मनी की बात अलग है, जर्मनी का तो भैया आप कह सकते हो कि एक ट्रेडिशनल पंगा रहा है अंग्रेजों के साथ, चाहे आप फर्स्ट वॉर देख लो, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, वहां पे भी इंग्लैंड और जर्मनी आपस में लड़ रहे थे, चाहे आप सेकंड वर्ल्ड वॉर देख लो, वहां पे भी इंग्लैंड और जर्मनी आपस में लड़े, उनकी तरफ जो जो भी उनके साथी थे। तो जर्मनी तो ओपनली इंग्लैंड के अगेंस्ट था, उसका फायदा उठाया इंडियन रेवोल्यूशनरीज ने। इंडियन रेवोल्यूशनरीज ने दूसरी जगहों पे भी जाके एंटी ब्रिटिश फोर्सेस को जमा करने की कोशिश की। दो कंट्रीज में इसमें सक्सेस मिली इंडियंस को, एक तो जर्मनी में इसमें सक्सेस मिली और दूसरी मिली जापान में। ठीक है, तो जब अब इंडियन नेशनल आर्मी बनेगी तो ऑब्वियसली बात है जापान ब्रिटेन के अगेंस्ट था सेकेंड वर्ल्ड वॉर में, तो जो जापान था वो इंडियंस की मदद करेगा। वो मदद भी अपने ही सेल्फ इंटरेस्ट की वजह से कर रहे थे, वो कोई बहुत दूध के धुले नहीं थे। ओके, फिर बात करते हैं किसकी, Mutiny in Singapore की।
हर जगह म्यूटिनी हो रही थी, एक म्यूटिनी Singapore में भी हुई थी। तो among all the scattered mutinies during this period the most notable was in Singapore on fifteenth of February 1915 by Punjabi Muslim fifth Light Infantry and 36 Sikh Battalion under Jamadar Chishti Khan, Jamadar Abdul Ghani and Subedar Daud Khan. तो भैया वहां पे भी ब्रिटिश इंडियन आर्मी की एक इंडियन फोर्स थी, Punjabi Muslim fifth light infantry, वो 36 Sikh Sikh battalion under Jamadar Chishti Khan, Jamadar Abdul Ghani, Subedar Daud Khan. इन लोगों ने ब्रिटिश सरकार के अगेंस्ट बिगुल बजा दिया। इन्होंने बोला हम नहीं मानेंगे तुम्हारे राज को। भैया बैटल हुआ तो जो बाकी ब्रिटिश फोर्सेस थी वो इनके खिलाफ लड़ने लगी, इनमें से बहुत सारे लोग मरे। चूंकि ये जो इन्फेंट्रीज थी ये नंबर्स में कम थी, इनके पास हथियार भी कम थे, बाकी इन्फेंट्री नंबर्स में ज्यादा थी, हथियारों में भी ज्यादा थी, तो ये यहाँ पे हार जाएंगे। 37 परसेंट को फांसी पे चढ़ा दिया जाएगा, 41 को हमेशा के लिए जेल में डाल दिया जाएगा। और यहाँ पे आप देखोगे धीरे धीरे डिक्लाइन सा होता नजर आ रहा है। एक छोटा सा डिक्लाइन आएगा, छोटा सा डिक्लाइन ही बोलूंगा मैं, चूंकि आप देखोगे 1923, 1924 के समय पे, 1924 में हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन, 1928 में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन। तो जो 1920s का दौर था नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट के खत्म होने के बाद का, उस समय पे बहुत जबरदस्त तरीके से रेवोल्यूशनरी एक्टिविटी फिर से आगे बढ़ेगी। लेकिन 1917 आते आते रेवोल्यूशनरी एक्टिविटी थोड़ी कम हो गई, क्योंकि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद डिफेंस ऑफ इंडिया रूल्स के अंदर बहुत सारे प्रिजनर्स जिनको अंग्रेजों ने उठा के जेल में डाल दिया था उनको अंग्रेजों ने छोड़ दिया। फिर मॉन्टेगू रिफॉर्म्स की बात आने लगी। अगस्त 1917 में बोला गया कि मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म आ रहे हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स आ रहे हैं, तो उसमें कुछ बहुत अच्छा आएगा। तो लोगों को लगा कि भाई हमने अंग्रेजों के खिलाफ इतनी लड़ाई की है, इतनी जंगें हुई हैं, तो अंग्रेज हमको कुछ ना कुछ तो देंगे। तो वहां पे थोड़ा रेवोल्यूशनरी सेंटिमेंट शांत हो गया। हालांकि मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म में मिला कुछ नहीं इंडियंस को। और फाइनली गांधी जी अब एंट्री मार चुके थे इंडिया में, तो गांधी जी ने वो लीडरशिप प्रोवाइड करनी अब शुरू कर दी थी इंडियंस को। उन्होंने आते हैं अहमदाबाद मिल्क स्ट्राइक, खेड़ा सत्याग्रह, इन सब रोलेट सत्याग्रह, इन सब में जब उन्होंने पार्टिसिपेट करना शुरू किया तो लोगों को समझ में आया कि हाँ भाई एक लीडर आ गया है जो हमको आज़ादी दिला सकता है। और यहाँ पे एक नॉन वायलेंट और नॉन कोऑपरेशन वाली जो व्यू पॉइंट है वो आगे बढ़ रहा था। तो इसलिए 1917 के बाद कुछ समय के लिए जो रेवोल्यूशनरी नेशनलिज्म था वो कुछ समय के लिए थोड़ा सा कम होगा, लेकिन जब नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को विड्रॉ करेंगे गांधी जी, उसके बाद वो फिर उतनी तेजी से बढ़ेगा। तो यहाँ पे ये चैप्टर खत्म होता है दोस्तों, समरी दे रखी है। उसके बाद हम लोग अगले चैप्टर में चैप्टर 14 शुरू करेंगे, first world war and nationalist response. I hope आपको कुछ सीखने को मिला होगा दोस्तों। Thank you for watching this video, have a great day.